हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है LEARNIT के एक और नए वीडियो में। और बिना टाइम वेस्ट किए चलिए नया टॉपिक शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं chapter 2 के बारे में और होगा टॉपिक 5 जिसका नाम है SEXUAL REPRODUCTION IN FLOWERING PLANTS। तो पहले टॉपिक के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आता है एम्ब्रियोजेनी। अब एम्ब्रियोजेनी है क्या, पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि एम्ब्रियोजेनी का बेसिक जो नाम होता है वो एक और होता है एम्ब्रियो का फॉर्मेशन। तो यहाँ पर अगर इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं तो अगर कोई मैच्योर एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है किसी जाइगोट से तो उस डेवलपमेंट को हम बोलेंगे एम्ब्रियोजेनी। सेकेंड ये बात करते हैं कि जब भी कोई सा अर्लियर डेवलपमेंट की बात करते हैं या कोई सा भी एम्ब्रियो डेवलप हो रहा है तो उस एम्ब्रियो को हम इस कैटेगरी में बोलेंगे प्रो एम्ब्रियो। और इसके अंदर आपको एक सिमेट्री मिलेगी, एक अरेंजमेंट मिलेगा जिसको बोलते हैं एक्सियल सिमेट्री। एक्सियल सिमेट्री का मतलब यह है कि जब भी डिवीजन होता है प्रो एम्ब्रियो का तो आगे जाके वो दो में डिवाइड होता है, एक सस्पेंसर सेल में और एक एम्ब्रियो सेल्स में। और आगे जाके जब ये डिवाइड होता जाता है तो यहाँ पर जो सिमेट्री बनती है वो एक्सिस के फॉर्म में बनती है, यानी टेल के फॉर्म में बनती है, जिसके कारण उसको एक सिमेट्री मिलती है जिसको बोलते हैं हम एक्सियल सिमेट्री। अब जब भी हम इसकी स्टेजेस की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको ग्लोबुलर स्टेजेस मिलेगी। इसका मतलब यह है कि जो भी सेल्स डिवाइड होंगे वो डिफरेंट डिफरेंट ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में होंगे, सिंगल सिंगल सेल्स के रूप में होंगे और वो डिवाइडेशन एक का दो, दो का चार होता जाएगा। लास्ट में बात करते हैं तो इस काइंड के डेवलपमेंट को हम एंडोस्कोपिक भी बोलते हैं। एंडो का मतलब तो हम समझते हैं इनसाइड, यानी अगर एम्ब्रियो किसी सेल के अंदर डेवलप होता है या जिसको बोल सकते हैं कि अगर एम्ब्रियो का डेवलपमेंट किसी चीज के अंदर हो रहा है तो उसको हम बोलेंगे एंडोस्कोपिक। एम्ब्रियोजेनी को और डिटेल में पढ़ने के लिए हमको ये पता करना पड़ेगा कि एम्ब्रियोजेनी कितने पार्ट्स में डिवाइड है। तो एम्ब्रियोजेनी को आप दो पार्ट्स से पढ़ सकते हो, एक को कहते हैं हम डाइकॉट एम्ब्रियोजेनी और एक को कहते हैं हम मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी। तो सबसे पहले डिटेल में हम पढ़ते हैं डाइकॉट एम्ब्रियोजेनी को डायग्रामेटिकली, मतलब जो आपकी स्क्रीन पे एक डायग्राम है उसको हम ए बी सी डी करते हुए पूरे एच स्टेजेस में भी पता पड़ जाएगा कि कौन सी स्टेज में क्या हो रहा है। तो मैं लाइन से आपको समझाते जाऊंगा। इसके बाद में अगर आपको तो भी स्टेप वाइज समझ में नहीं आता है तो इसके जस्ट बाद वाली स्लाइड में आपको सारे की सारी चीज़ें स्टेप वाइज बनी हुई मिलेगी, जिसको आप अगर नोट डाउन करना चाहते हैं तो आसानी से पढ़ सकते हैं और आप जब उसको साइमल्टेनियसली पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो स्टार्ट करते हैं ए टॉपिक से। अब ए टॉपिक क्या है, जाइगोट। अब होता क्या है, ये जाइगोट आगे जाके बी में मतलब दो में डिवाइड होता है। ऊपर वाले को बोलते हैं सस्पेंसर सेल और नीचे वाले को बोलते हैं हम एम्ब्रियो सेल। अब जो सस्पेंसर सेल है वो माइक्रोपाइल एंड में डेवलप होता है और जो नीचे वाला पोर्शन है जिसको बोलते हैं एम्ब्रियो सेल वो एंटीपोडल रीजन की तरफ डेवलप होता है। अब यहां पर जब डेवलपमेंट होता है तो बीच में एक चीज बनती है सस्पेंसर सेल्स। अब सस्पेंसर सेल्स के अंदर ट्रांसफर डिवीजन होता है, यानी ट्रांसफर्स का डिवीजन होता है जिसमें 6 से 10 सेल बनते हैं जिसको हम बोलते हैं सस्पेंसर्स।
अब बात करते हैं इस सस्पेंसर्स में जो सबसे पहला सेल होता है उसको बोलते हैं हॉस्टोरियम और सबसे लास्ट सेल जो होता है उसको बोलते हैं हाइपोफाइसिस। यहाँ पर मैं सिर्फ किसकी बात कर रहा हूँ, सस्पेंसर सेल की बात कर रहा हूँ, एम्ब्रियो सेल की बात नहीं कर रहे हैं। तो डिवाइडेशन जो हो रहा है वो किसके अंदर होगा, सस्पेंसर सेल के अंदर होगा, एम्ब्रियो सेल के अंदर अभी डिवाइडेशन नहीं है। अब बात करते हैं हम एम्ब्रियो सेल की डिवाइडेशन के बारे में। तो एम्ब्रियो सेल दो तरीके से डिवाइड होता है, एक होता है वर्टिकली और एक बार होता है ट्रांसवर्सली, जिससे प्रोड्यूस क्या होते हैं, टू टायर्ड एट सेल प्रोड्यूस होते हैं जिसको हम एम्ब्रियो कहते हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं तो जो बेसल पार्ट है वो आगे जाके कोटाइलिडन्स और प्यूम्यूल बनाएगा, मतलब दो कोट और एक प्यूम्यूल बनाएगा। और अगर हाइपोबेसल की बात करते हैं, मतलब सस्पेंसर रीजन की बात करते हैं, तो वहां पर आपको हाइपोकोटाइलिडन्स मिलते हैं। अगर आगे बात करें तो इसका डेवलपमेंट जो होता है वो इनिशियली ग्लोबुलर स्टेज पे होता है, धीरे धीरे वो आगे जाके किस चीज का शेप लेता है, एक हार्ट शेप बना लेता है। जहां तक डाइकॉट एम्ब्रियो की बात करते हैं तो वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक को बोलते हैं हम एम्ब्रियोनल एक्सिस और दूसरे को बोलते हैं टू कोटाइलिडन्स, मतलब यहां पर दो पार्ट्स डिवाइड कर रखे हैं। सेकंड बात करते हैं जो एम्ब्रियोनल एक्सिस के अबव लेवल है कोटाइलिडन्स का, इसको कहते हैं एपिकोटाइल। अब एपिकोटाइल क्या करता है, ये आपकी स्टेम की टिप बनाता है जिसको हम एक और नाम से जानते हैं प्लूम्यूल के, और ये आगे जाके प्लूम्यूल ही आगे जाके आपका शूट में डेवलपमेंट होगा, मतलब जो प्लांट का शूट बनेगा वो किसके कारण बनेगा, प्लूम्यूल बनेगा। और अगर किसी की स्टेम की टिप बात करते हैं तो वहां पर आपको प्लूम्यूल ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं तो आपका जो लोअर लेवल है कोटाइलिडन्स का, उसको कहते हैं हाइपोकोटाइल्स। अब ये हाइपोकोटाइल्स क्या करते हैं, जो नीचे का पोर्शन आ जाता है वहां पर आपको रूट टिप मिलेगा जिसको हम कहते हैं रेडिकल, और ये रेडिकल आगे जाके क्या फॉर्म करेगा, फ्यूचर रूट का फॉर्मेशन करेगा या रूट टिप्स का फॉर्मेशन करेगा, और इस रूट टिप के ऊपर आपको रूट कैप देखने को मिलेगी जो पेनिट्रेशन में मदद करेगी। इसको आसानी से समझने के लिए आपको लास्ट डायग्राम जो कि डायग्राम एच बना हुआ है उसको देखना पड़ेगा। तो ऊपर पोर्शन में आपको मिलेगा प्लूम्यूल, साइड में दो तरीके के कोटाइलिडन्स मिलते हैं जो जाके लीव्स का फॉर्मेशन करेंगे, और बीच में एपिकोटाइलिडन्स अलग फॉर्म करेगा, और लास्ट में रेडिकल और रूट कैप भी देखने को आपको आसानी से मिल जाएंगे। ये जो स्टेप है इसको आप देखेंगे, इसको आप नोट डाउन करेंगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा कि डाइकॉट एम्ब्रियोजेनी बहुत सिंपल प्रोसेस है। देखा जाए तो डायग्राम में क्योंकि बहुत सारे सेल्स का डिवाइडेशन बताया है इसलिए डायग्राम थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, पर अगर आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। रटने की कोशिश ना करें, इसको प्रॉपर समझें तभी जाके ये समझ में आएगा, नहीं तो बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा, क्योंकि डाइकॉट के बाद हम पढ़ेंगे अब मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी के बारे में भी।
तो अब हम बात करते हैं एक और भाई के बारे में जिसको बोलते हैं मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी, जो किसका पार्ट है, एक और एम्ब्रियोजेनी का पार्ट है। एक हम पढ़ चुके हैं डाइकोट एम्ब्रियोजेनी के बारे में, तो उसी का एक और पार्ट आता है जिसको बोलते हैं मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी। तो मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी को पढ़ने के लिए हमको ये देखना पड़ेगा कि बेसिकली डाइकोट और मोनोकोट का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो तो सेम है, मतलब हम किससे स्टार्ट करते हैं, जाइगोट से चालू करते हैं। तो यहाँ पर भी जाइगोट का डेवलपमेंट होता है दो पार्ट्स में, एक को बोलते हैं सस्पेंसर सेल और दूसरे को बोलते हैं हम एम्ब्रियो सेल। सस्पेंसर सेल जो है वो माइक्रोपाइलर एंड पे दिखता है और एम्ब्रियो सेल हमको चेलेजल एंड पे मिलता है। यहाँ पर सस्पेंसर सेल आगे जाके डिवाइड नहीं होता, कौन डिवाइड होता है, एम्ब्रियो सेल जाके डिवाइड होता है। और कितने पार्ट्स के अंदर डिवाइड होता है, दो पार्ट्स के अंदर, मतलब ट्रांसवर्स सेक्शन में डिवाइडेशन होता है, मतलब बीच में से कट जाते हैं। और एक ऊपर वाला पोर्शन को बोलते हैं मिडिल सेल जो चिपका हुआ होता है सस्पेंसर सेल से, और मिडिल सेल नीचे से चिपका हुआ होता है टर्मिनल सेल से। तो यहाँ पर जो एम्ब्रियो सेल है वो डिवाइड हो जाता है दो पार्ट में, मिडिल सेल और टर्मिनल सेल। अब बात करते हैं टर्मिनल सेल के बारे में। तो टर्मिनल सेल वापस से वर्टिकल डिवीजन करता है और फिर ट्रांसवर्स डिवीजन करता है, मतलब पहले बीच में से कटता है और फिर ऊपर से नीचे तक कटता है, और कितने का फॉर्मेशन करता है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ सेल का फॉर्मेशन करता है, और एक ग्रुप ऑफ सेल्स बनाता है जिसको हम बोलते हैं ग्लोब्यूलर सेल्स, और अल्टीमेटली एम्ब्रियो बन जाता है ग्लोब्यूलर एम्ब्रियो। अब ये जाके आगे काई में फॉर्म होता है दो चीज में, लार्ज वाले पोर्शन को बोलते हैं कोटाइलिडन्स और एक और को बोलते हैं प्लूम्यूल। कोटाइलिडन्स आगे जाके पुश करता है प्लूम्यूल को एक साइड में हो जाने के लिए, जिसको हम बोलते हैं एपिब्लास्ट। ये सिंगल कोटाइलिडन्स मोनोकोट का अगर कहते हैं हम तो कहता कहलाता है स्केट्यूलम। यहां पर इसका जो शेप होता है वो शील्ड के जैसा होता है, जो हमको अपीयर करता है टर्मिनल पे। टर्मिनल मतलब एंड पे हमको देखने को मिलता है। मिडिल सेल की बात करते हैं तो वो दो चीज प्रोड्यूस करता है, एक को बोलते हैं हाइपोकोटाइल और एक को बोलते हैं रेडिकल। और ये आगे जाके क्या करते हैं, सेल्स के नंबर को इंक्रीज कर देते हैं, मतलब सस्पेंसर सेल के नंबर को इंक्रीज कर देते हैं। और क्या देते हैं, प्रोटेक्टिव शीथ देते हैं दो चीज को, रेडिकल को और प्लूम्यूल को, जिसको हम दो नाम से जानते हैं, कॉलरिजे और सिलोप्टाइल के नाम से। और ये आगे जाके एक्सटेंशन बनाते हैं स्केट्यूलम का। ये नेक्स्ट सेगमेंट के बारे में हम बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा है मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी के बारे में। अब ये मोनोकोट एम्ब्रियोजेनी की स्टेप वाइज फॉर्मेशन है, हमने सिर्फ डायग्रामेटिकली पढ़ा था, पर यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, पूरा स्टेप वाइज फॉर्मेशन मिल जाएगा। तो अगर डायग्रामेटिकली कुछ चीज़ समझ में नहीं आई है तो आप दोनों को कंपेयर कर सकते हो डायग्रामेटिकली और यहाँ पर स्टेप वाइज, तो स्टेप वाइज आपको पता पड़ जाएगा कि हो क्या रहा है उस पूरे डायग्राम के अंदर। आशा है कि आपको सारे टॉपिक्स इजीली समझ में आ रहे होंगे। हम LEARNIT पे आपके लिए इजी और सिंपल लर्निंग मटेरियल बनाते रहते हैं, जिसके कारण आपकी लर्निंग और लिसनिंग कैपेबिलिटीज इंक्रीज होती रहेगी। अगर आपको कोई टॉपिक समझ में नहीं आता है या आपको कोई टॉपिक हार्ड लगता है या कुछ टॉपिक को आप डिटेल में समझना चाहते हैं तो उसको आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको हमारा वर्क अच्छा लगता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को हिट करना ना भूलें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए आप अपडेटेड रहें। Stay healthy, stay fit, bye bye.